नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल नौकरी एग्जाम वाला में। आज की इस वीडियो में Pedagogy Series के तहत हम भाग नंबर बारह को आपके लिए लेकर आए हैं, जिसमें दस महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम सेलेक्ट कर रहे हैं। आशा करते हैं सभी प्रश्न आने वाली परीक्षाओं में आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे। अगर दोस्तों आप पहली बार हमारी वीडियोज को देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही दोस्तों में ज़रूर Share कर लें और अगर चैनल अभी तक Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करें और साथ ही घंटी के बटन को ज़रूर दबा दें, जिससे आने वाली वीडियोज़ का आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और सबसे पहले आप हमारी वीडियोज़ का लुत्फ़ उठा सकेंगे और अपने तैयारी को पूरा कर सकेंगे। चलिए पहला क्वेश्चन ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला है, आवश्यकता का पाठ्यानुक्रम आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत द्वारा प्रतिपादित किया गया है। किसने सिद्धांत को प्रतिपादित किया जो आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत है? ऑप्शन एक है मैस्लो, ऑप्शन दो वाटसन, ऑप्शन तीन कोहलर, ऑप्शन चार पावलोव। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत मैस्लो के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। वर्ष उन्नीस सौ चौवन में अब्राहम मैस्लो, मैस्लो का पूरा नाम है अब्राहम मैस्लो, उन्होंने उन्नीस सौ चौवन में आवश्यकता के पदानुक्रम सिद्धांत का प्रतिपादन किया। इस सिद्धांत को अभिप्रेरणा के मांग के सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। जो आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत है उसे दूसरे किस नाम से जाना जाता है? अभिप्रेरणा के मांग के सिद्धांत के नाम से। इस सिद्धांत के अनुसार जब मनुष्य अपने जीवन के अस्तित्व के लिए किसी वस्तु की कमी का अनुभव करता है तो उसे प्राप्त करने के लिए वह प्रेरित हो जाता है कि किस तरह से उस वस्तु को प्राप्त किया जाए। मोस्लो ने कहा कि मनुष्य की पांच आवश्यकताओं को चिन्हित किया गया है। मोस्लो ने मनुष्य की पांच प्रमुख आवश्यकताओं को चिन्हित किया जिससे मनुष्य अभिप्रेरित होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किसको मुख्य यानी अधिकारी ग्रंथि कहा जाता है? हमारे जो शरीर की किस ग्रंथि को मुख्य या मेन या अधिकारी ग्रंथि कहा जाता है? एडमिनिस्ट्रेटिव ग्लैंड भी उसको बोल सकते हैं। पहला है एड्रिनल ग्रंथि, दूसरा थायराइड ग्रंथि, तीसरा है अंतःस्रावी ग्रंथि, चौथा पीयूष ग्रंथि। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, पीयूष ग्रंथि को हमारे शरीर की मुख्य या एडमिनिस्ट्रेटिव या अधिकारी ग्रंथि के नाम से जाना जाता है।
पीयूष ग्रंथि को मुख्य अधिकारी ग्रंथि कहा जाता है, क्योंकि इस ग्रंथि के द्वारा अन्य ग्रंथियों को नियंत्रित एवं निर्देशित किया जाता है। हमारे शरीर की एकमात्र पीयूष ग्रंथि ऐसी ग्रंथि है जो शरीर की अन्य ग्रंथियों को, अन्य ग्लैंड्स को कंट्रोल करती हैं और उन्हें निर्देशित करती है। पीयूष ग्रंथि एक तरह से एडमिनिस्ट्रेटिव या एडमिनिस्ट्रेशन का काम करती है। अगला प्रश्न, किसने सामूहिक अचेतन का संप्रत्यय या सिद्धांत दिया था? किसने सामूहिक अचेतन का संप्रत्यय दिया था? ऑप्शन है फ्रायड, दूसरा है युंग, तीसरा एडलर, चौथा स्लीवन। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर दो, युंग ने सबसे पहले सामूहिक अचेतन का संप्रत्यय सिद्धांत दिया था। सामूहिक अचेतन संप्रत्यय मनोवैज्ञानिक युंग के द्वारा प्रतिपादित किया गया था या दिया गया था। मनोवैज्ञानिक युंग के अनुसार अचेतन मन मन का एक हिस्सा होता है, जो हमारे मस्तिष्क या मन का एक अचेतन पार्ट होता है, वो मन का ही एक हिस्सा होता है जो समाज, लोग एवं मानव जाति द्वारा अपने विचारों एवं अनुभवों को या अनुभवों का साझा करता है। अचेतन वह स्थिति है जो हमारे मन और व्यवहार में तो होती है परंतु सामान्यतः प्रदर्शित नहीं होती। यानी जो हमारे मन के जो भाव होते हैं वो सामने जो प्रकट नहीं होते उन्हें अचेतन भाव कहते हैं। किसी विशेष परिस्थिति में ही वह प्रदर्शित होते हैं। सम्मान, अनुभूति, सामाजिक सुरक्षा, शारीरिक इत्यादि, ये सभी जो होते हैं ये अचेतन, सामूहिक अचेतन होते हैं। अगला प्रश्न है, अंगूर खट्टे हैं का उदाहरण किसने दिया था? अंगूर खट्टे हैं का उदाहरण जो है किस प्रकार का उदाहरण है? ऑप्शन एक प्रगतिमन, ऑप्शन दो दमन, ऑप्शन तीन यौतिकरण, ऑप्शन चार प्रतिक्रिया निर्माण। तो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन यौतिकीकरण का उदाहरण है अंगूर खट्टे हैं। जब लोमड़ी अंगूरों को देखती है तो उसके मुंह में पानी आ जाता है और वो उनको प्राप्त करना चाहती है, लेकिन उसके मन में एक भाव आता है कि अरे यार छोड़ो, जब उसके वो उन्हें नहीं प्राप्त कर, कर पाती तो कि अंगूर खट्टे हैं रहने दो। तो ये जो भाव उसके मन में उत्पन्न हो रहे हैं वो यौतिकीकरण के भाव हैं, अंगूर खट्टे हैं।
अंगूर खट्टे हैं वाक्य यौतकीकरण का उदाहरण है। यौतकीकरण मनोवैज्ञानिक रूप से रक्षा प्रणाली होती है, जिसमें विवादास्पद व्यवहार को तार्किक रूप से उचित ठहराने की कोशिश की जाती है और परिणाम के अनुसार कारण को व्यक्त किया जाता है। अगला प्रश्न है, अधिगम का क्रिया प्रसूत अनुबंध सिद्धांत किसने दिया था? अधिगम का क्रिया प्रसूत अनुबंध सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? ऑप्शन एक थॉर्नडाइक, ऑप्शन दो पावलोव, ऑप्शन तीन टॉलमैन, ऑप्शन चार स्किनर। तो सही उत्तर है स्किनर ने अधिगम का क्रिया प्रसूत सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। अधिगम क्रिया प्रसूत अनुबंध सिद्धांत मनोवैज्ञानिक B F Skinner V F Skinner द्वारा दिया गया था। इस सिद्धांत के अनुसार एक ही क्रिया के बार बार करने की, करने से व्यक्ति में उस क्रिया को करने के प्रति परिपक्वता आ जाती है। बी एफ स्किनर ने इस सिद्धांत का प्रयोग चूहे एवं बिल्ली पर किया था। चूहे एवं बिल्ली पर किसने प्रयोग किए थे अपने? बी एफ स्किनर ने। चूहे पर किया गया प्रयोग मुख्यतः माना जाता है, यानी सबसे जो सफल प्रयोग था वो चूहे पर किया गया प्रयोग था वी एफ स्किनर का, और उसके आधार पर ही उन्होंने अधिगम का क्रिया प्रसूत अनुबंध सिद्धांत प्रतिपादित किया था। अगला प्रश्न है, औसत बुद्धि वाले बालकों की बुद्धि लब्धि आईक्यू के बीच होती है, कितनी होती है? ऑप्शन एक सत्तर से नवासी, ऑप्शन दो पचास से उनसठ, ऑप्शन तीन नब्बे से एक सौ नौ, ऑप्शन चार एक सौ दस से एक सौ उनतीस। सही उत्तर है एक सौ नौ मैक्सिमम और कम से कम नब्बे होती है, यानी नब्बे से एक सौ नौ के बीच औसत बुद्धि वाले बच्चों की बुद्धि लब्धि या आईक्यू इंटेलिजेंस क्वोशेंट होता है नब्बे से एक सौ नौ के बीच। साइमन बिने का प्रयोग करके, साइमन बिने का प्रयोग करके मनोवैज्ञानिक टर्मन ने 1916 में बुद्धि लब्धि की वितरण तालिका तैयार की। बुद्धि लब्धि बालक की बुद्धि लब्धि बालक बुद्धि लब्धि बालक 130 से अधिक जो होते हैं वो प्रतिभाशाली होते हैं, यानी ऐसे बच्चे जिनकी बुद्धि लब्धि एक से 130 से अधिक होती है वो प्रतिभाशाली होते हैं। जिनकी बुद्धि लब्धि इक्यासी से नब्बे के बीच होते हैं वो मंद बुद्धि होते हैं, मंद बुद्धि होते हैं और जिनकी बुद्धि लब्धि 121 से 130 के बीच होती है वो प्रखर बुद्धि वाले होते हैं और जिनकी बुद्धि लब्धि 70 से 80 के बीच होती है वो अल्प बुद्धि वाले बच्चे होते हैं। 111 से 120 की बुद्धि लब्धि वाले जो बच्चे होते हैं वो तीव्र बुद्धि वाली बच्चों में शामिल होते हैं और इकहत्तर से कम जिनकी बुद्धि लब्धि होती है वो जड़ बुद्धि यानी मूर्ख बुद्धि वाले होते हैं, जबकि इक्यानवे से 110 जिनकी बुद्धि लब्धि होती है ऐसे बच्चे सामान्य बुद्धि वाले बच्चे होते हैं। यहाँ ध्यान देने वाली बात है, साइमन बिने का प्रयोग करके मनोवैज्ञानिक टर्मन ने 1916 में बुद्धि लब्धि तालिका का निर्माण किया था। अगला प्रश्न है, वंडूरा का कथन कि बच्चे प्रतिक्रियाएं प्रतिमानीकरण द्वारा सीखते हैं, जिसको ये भी कहा जाता है। ऑप्शन एक है अंतर्दृष्टि द्वारा सीखना, ऑप्शन दो अभ्यास द्वारा सीखना, ऑप्शन तीन निरीक्षण द्वारा सीखना, निरीक्षणात्मक अधिगम। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, निरीक्षणात्मक अधिगम के द्वारा सीखना। बंडूरा का कथन था कि बच्चे प्रतिक्रिया प्रतिमानीकरण द्वारा सीखते हैं, जिसको निरीक्षणात्मक अधिगम भी कहा जाता है। अल्बर्ट बंडूरा के द्वारा अधिगम के क्षेत्र में सामाजिक अधिगम सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था। बंडूरा ने किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया? सामाजिक अधिगम सिद्धांत का। इसके अनुसार बच्चे प्रतिक्रियाएं सामान्यीकरण यानी प्रतिक्रियाएं प्रतिमानीकरण द्वारा सीखते हैं, जिसे निरीक्षणात्मक अधिगम भी कहा जाता है, जिसमें बच्चे अपने से बड़ों के व्यवहार का निरीक्षण करते हैं और उसी तरह के व्यवहार को प्रदर्शित करते हैं। अगला प्रश्न है, प्याजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में अमूर्त तर्क एवं परिपक्व नैतिक चिंतन किस अवस्था की विशेषताएं हैं? प्याजे के प्रश्न को समझ लें पहले। प्याजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत में अमूर्त तर्क एवं परिपक्व नैतिक चिंतन किस अवस्था की विशेषताएं होती हैं? ऑप्शन एक पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, ऑप्शन दो संवेदनात्मक गामक अवस्था, ऑप्शन तीन औपचारिक संक्रिया अवस्था, ऑप्शन चार है मूर्त संक्रिया अवस्था। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन औपचारिक संक्रिया अवस्था।
इसका व्याख्या की बात करें तो यहाँ पर जीन प्याजे के संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाएँ होती हैं, यानी जीन प्याजे ने जो संज्ञानात्मक विकास है उसकी चार अवस्थाएँ बताई। पहली अवस्था है संवेदनात्मक गामक अवस्था, जो कि जन्म से लेकर दो वर्ष तक यानी जीरो से दो वर्ष की आयु तक होती है। दो वर्ष के पूर्व। नंबर दो, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था जो होती है दो वर्ष से सात वर्ष की आयु तक होती है। नंबर तीन, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था जो होती है सात से ग्यारह वर्ष की आयु तक की होती है। और नंबर चार, चौथी जो अवस्था है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, ये अवस्था ग्यारह से चौदह वर्ष की आयु तक होती है। चतुर्थ अवस्था में बालक चिंतनपूर्ण क्रमबद्धता आ जाती है, यानी जो बच्चा है, जो बालक है, वो चतुर्थ अवस्था में ग्यारह से चौदह वर्ष की आयु की अवस्था में चिंतन करने की पूर्ण क्रमबद्धता आ जाती है, वो क्रमिक रूप से चिंतन करने लगता है तथा अमूर्त तर्क एवं परिपक्व नैतिक चिंतन का विकास हो जाता है। अगला प्रश्न है, जन्मजात व्यक्तिक गुणों का योगफल है। जो ऑप्शन है इनमें से कौन सा जन्मजात व्यक्तिक गुणों का योगफल है? ऑप्शन एक निरंतरता, ऑप्शन दो समानता, ऑप्शन तीन वंशानुक्रम, ऑप्शन नंबर चार युयुत्सा। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन वंशानुक्रम जो होता है वह जन्मजात व्यक्तिक गुणों का गुणनफल माना जाता है। और आनुवांशिकता का विकास शारीरिक एवं मानसिक गुणों के संचरण से होता है। आनुवांशिकता का विकास जो है शारीरिक और मानसिक गुणों के संचरण से होता है, जो माता-पिता से बच्चों में जीन्स के माध्यम से पहुंचते हैं। इसी के द्वारा वंशानुक्रम का निर्धारण भी होता है। इसीलिए कहा जाता है कि वंशानुक्रम जन्मजात व्यक्तिक गुणों का योगफल है। वी एन झा ने कहा कि वंशानुक्रम व्यक्ति की जन्मजात विशेषताओं का पूर्ण योग होते हैं। एक प्रश्न यहाँ ये भी बन जाता है कि अगर ये आपको वाक्य आ जाए कि वंशानुक्रम व्यक्ति की जन्मजात विशेषताओं का पूर्ण योग है, यह किस के द्वारा कहा गया था, तो इसका उत्तर होगा वी एन झा के द्वारा ये पंक्ति कही गई थी। अगला प्रश्न है आज का, ये अंतिम प्रश्न है, Pedagogy Series भाग इलेवन के अंतर्गत मनोवैज्ञानिकों के द्वारा निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा मूल प्रवृत्तियों में परिवर्तन लाया जा सकता है? प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। मनोवैज्ञानिकों के अनुसार निम्नलिखित में से किस विधि के द्वारा मूल प्रवृत्तियों में परिवर्तन लाया जा सकता है? ऑप्शन नंबर एक है मार्गांतरीकरण, ऑप्शन दो सहसंबंध, ऑप्शन तीन विलयन, ऑप्शन चार नवीनीकरण। सही उत्तर है मार्गांतरीकरण के द्वारा मनोवैज्ञानिकों के अनुसार मानवंतरीकरण, माफ कीजिए, मार्गांतरीकरण के अनुसार प्रवृत्तियों में, मूल प्रवृत्तियों में परिवर्तन लाया जा सकता है। मार्गांतरीकरण यानी पुनर्निर्देशन, मार्गांतरीकरण को पुनर्निर्देशन भी कह सकते हैं। मार्गांतरीकरण या पुनर्निर्देशन के द्वारा मूल प्रवृत्तियों में परिवर्तन लाया जा सकता है। दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, जिसमें दस महत्वपूर्ण प्रश्नों को हमने आपको बताया था जो एक्चुअल में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और आने वाली परीक्षाओं में आपको काफ़ी मददगार साबित होंगे। अगर पहली बार हमारी वीडियोज़ को देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें, साथ ही चैनल को Subscribe करें, अपने दोस्तों में Share करें और घंटी के बटन को ज़रूर दबा दें। मिलते हैं अगले वीडियो में।